Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाली हूँ कि एक से पाँच साल तक के बच्चे का वज़न आप कैसे बढ़ा सकते हैं और कुछ छोटी छोटी टिप्स मैं बताऊंगी जिसको अपनाकर आप अपने बच्चे का वज़न बढ़ा सकते हैं। और बच्चे का वज़न कितना होना चाहिए वैसे नॉर्मल, उस पर मैं वीडियो बना चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, उससे आप ये अंदाज़ा भी लगा सकते हैं कि आपके बच्चे का वज़न सही है या कम है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर पसंद आए तो इसको लाइक करिएगा और इसको शेयर भी करिएगा जिससे और लोगों तक भी ये वीडियो पहुंच सके। सबसे पहली बात तो आप जब बच्चा आपका एक साल का हो जाए और आप उसको काउ मिल्क देना स्टार्ट कर दें, क्योंकि एक साल के बाद लोग काउ मिल्क देना स्टार्ट कर देते हैं। तो कुछ लोग ऐसा करते हैं कि उसमें आधा दूध और आधा पानी मिला देते हैं, तो आपको ऐसा नहीं करना है। शुरुआत में जब आपने शुरू किया हो बच्चे को, अगर आपने एकदम से शुरू किया और बच्चे को बहुत लूज़ मोशन होने लगा या कब्ज़ हो गया, तो आप 10 से 15 दिन तक कर सकते हैं कि उसमें थोड़ा पानी मिला दें। मैंने भी शुरुआत में अपने बच्चे के साथ ऐसा किया था कि शुरुआत में 10-15 दिन तक मैंने पानी मिलाया था और फिर धीरे-धीरे मैंने वो आदत छुड़ा के और फुल क्रीम मिल्क देने लगी थी मैं। तो ऐसा ही आपको भी करना है कि आपको अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप शुरू से ही फुल क्रीम मिल्क दीजिए, और अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है तो शुरुआत में आप इसको धीरे-धीरे करके एडजस्ट कर दीजिए, क्योंकि अगर फुल क्रीम मिल्क देंगे तो उससे बच्चे का वेट बहुत तेज़ी से गेन होगा। और दूसरी बात आपको ये करना है कि आप रात में मुनक्का भिगा दें, 4 से 5 मुनक्का भिगा दें और सुबह के टाइम में मुनक्के की बीज निकाल दें, इसके अंदर बीज होती है उसको आप निकाल दें और उसको आप बच्चे को खाने को दें। आप बच्चा अगर आपका वैसे ही खा ले रहा है तो अच्छी बात है, अगर नहीं खा रहा है, आप बच्चे के मिल, लिए मिल्क शेक बना रही हैं, उसके लिए कोई भी चीज़ आप बना रहे हैं तो आप उसमें भी मिला के उसको दे सकते हैं, तो इससे भी बच्चे का वेट तेज़ी से गेन होता है। तीसरा आपको ये करना है कि बच्चे को केला दूध या आम दूध ये चीज़ आप ज़रूर दें, क्योंकि इससे बच्चे का वेट बहुत तेज़ी से गेन होगा। आप ये कर सकते हैं कि आप रात में एक बादाम और एक खजूर भिगा दें और सुबह उस, उसको जो है आप दूध के साथ बनाना शेक आप बना लें या मैंगो शेक आप बना लें, दोनों में से कोई सा भी आप बना सकते हैं। और जब ये ऐड हो जाएगा खजूर और बादाम उसमें, तो बच्चे का वे-, वेट बहुत तेज़ी से गेन होगा। गर्मी का मौसम है तो भी आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि जब आप उसको रात में भिगा देंगे तो उसका, उसकी तासीर जो गर्म है वो नहीं इतनी गर्म रहेगी, तो बच्चे को नुकसान नहीं करेगी, बहुत फ़ायदा करेगी। तो ये भी चीज़ आप करिए। और जो मैंने मुनक्का बताया था रात में भिगाने के लिए, सुबह अगर आपका बच्चा खाली नहीं खा रहा है तो ये जब आप शेक बना रहे हैं तो इसमें भी ऐड कर सकते हैं उसको। और बच्चे को पराठा बना के दीजिए। आप जब बच्चे के पराठे के लिए आटा गूंधिए तो उसमें एक बॉयल किया हुआ आलू आप ले लीजिए, उसको मैश करके उसी आटे में मिक्स कर दीजिए और उसमें आधा चम्मच घी भी आप ऐड कर दीजिए और फिर उस आटे को आप गूंधिए। और जब बच्चे के लिए पराठा बनाइए तो वो भी देसी घी में ही बनाइए। तो इस तरह का पराठा आप जब बच्चे को खिलाएंगे तो वो बच्चे को बहुत फ़ायदा करेगा और इससे बच्चे का वेट बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। और लास्ट में एक चीज़ जो आपको बहुत ही ध्यान देनी है, जब बच्चा एक साल से ऊपर का हो जाता है तो बच्चे को दूध कम देना चाहिए। कुछ लोग ये गलती करते हैं कि बच्चा जब सॉलिड पे आ जाता है तब भी उसका दूध नहीं कम करते हैं। तो बच्चा एक साल से ऊपर का हो गया फिर भी वो सिर्फ दूध पे ही अगर डिपेंड है तो उसका वेट कभी नहीं बढ़ेगा, बल्कि उसको कब्ज़ रहेगा, वो बहुत परेशान रहेगा। तो ऐसे टाइम में आपको दूध कम कर देना है, क्योंकि बच्चे को सिर्फ कैल्शियम पे ही नहीं डिपेंड रख सकते हैं, उसको आयरन की भी बहुत ज़रूरत है, क्योंकि अगर आयरन कम होगा तो इससे भी बच्चे का वेट नहीं बढ़ेगा। तो आप बच्चे को खाने की तरफ लाएं धीरे धीरे और बच्चे का दूध कम करें। बच्चे को हर वो चीज़ दें जिससे उसको आयरन मिले, विटामिन मिले और भी सारी चीज़ें मिले, तो इससे बच्चे का वेट तेज़ी से गेन होने लगेगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दें।